नमस्कार and welcome you all to StudyIQ। मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे ये है ब्रिटिश एम्पायर का मैप अपनी पीक पर। ब्रिटेन की दुनिया भर में कॉलोनीज थी, ब्रिटेन डोमिनेट कर रहा था, मगर आज के समय एज ऑफ 2024 बस यहीं तक सिमट के रह चुका है यूके। सारी जो कॉलोनीज थी सब हाथ से निकल गई। नाउ जिस तरीके से ब्रिटेन का एक बहुत बड़ा एम्पायर हुआ करता था, फ्रांस का भी 1812 में इतना बड़ा एम्पायर था पूरी दुनिया में, चाहे नॉर्थ अमेरिका हो, साउथ अमेरिका हो, अफ्रीका हो, India, Sri Lanka, South East Asia, हर जगह फ्रांस की कॉलोनीज थी। ना फ्रांस देखिए यूके से काफी चालाक है। यूके अपनी कॉलोनीज को प्रॉपरली मैनेज कर नहीं पाया और यूके को मजबूरी में बहुत सारे देशों को आज़ादी देनी पड़ी। वेरास फ्रांस ने एक डिफरेंट टाइप का सिस्टम अपनाया। फ्रांस ने अपनी बहुत सारी कॉलोनीज को यह कहा कि आपको आज़ादी क्यों चाहिए, आप बनो हमारी ओवरसीज टेरिटरी, इसके अंडर आपके जो फॉरेन अफेयर्स हैं और डिफेंस अफेयर्स हैं वो संभालेगी फ्रेंच सरकार, बाकी आप अपना खुद देख लीजिएगा और आप सब लोग एंजॉय करोगे फ्रांस की इकोनॉमी, फ्रांस की टेक्नोलॉजी। बड़े-बड़े सपने दिखाए गए इन सब कॉलोनीज को और कैसे भी करके आज भी फ्रांस अपना एम्पायर ये बनाकर बैठा है। ये जो सारा एरिया आप देख रहे हो ना मैप में जो मैंने सर्कल कर रखा है, ये है फ्रांस की ओवरसीज टेरिटरीज। एक तरीके से आप कह लीजिए मॉडर्न डे कॉलोनीज हैं, मगर धीरे-धीरे अब ये कॉलोनीज जाग रही हैं और पॉसिबिलिटी है कि आने वाले कुछ सालों में मोस्ट प्रॉब्ली 2030 के आसपास फ्रांस अपना जो ये एम्पायर है ये खो देगा, क्योंकि ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि बहुत सारी जो ये कॉलोनीज है, बहुत सारी जो ये ओवरसीज टेरिटरी है, यहाँ के लोग अब ये रियलाइज कर रहे हैं कि देखिए फ्रांस को अपनी विदेश नीति, रक्षा नीति सौंपने का कुछ खास फायदा इनको मिला नहीं है, ना इनकी कुछ खास तरक्की हुई है। और उसके अलावा अब तो फ्रांस के प्रेसिडेंट खुद कह रहे हैं कि यूरोप इज डाइंग, यूरोप मर सकता है, तो अब फ्रांस से एसोसिएटेड रहने का फायदा भी क्या हुआ। और बिल्कुल रिसेंटली आपने इस टॉपिक से रिलेटेड ये आर्टिकल्स देखे होंगे, नहीं देखे तो मैं आपको दिखा देता हूं। न्यू कैलेडोनिया जो फ्रांस की एक ओवरसीज टेरिटरी है, यहाँ पे आज के समय दंगे हो रहे हैं, लोग चाहते हैं कि बस इनको आज़ादी मिल जाए। फ्रांस की सरकार ने पैनिक में आकर यहाँ पे emergency घोषित कर दी, टिकटॉक बैन कर दिया और कैसे भी करके फ्रांस कोशिश कर रहा है कि न्यू कैलेडोनिया इनके हाथ से ना निकल जाए। ना न्यू कैलेडोनिया की जो कहानी है ना, ये मैं आपको बताता हूँ, जेन्युइनली आपको दुख लगेगा इनकी कहानी सुन के। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे वर्ल्ड मैप में ऑस्ट्रेलिया के साथ में यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ये है न्यू कैलेडोनिया। ये एक आज़ाद देश नहीं है, फ्रांस की ओवरसीज टेरिटरी है। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए फ्रांस की कॉलोनी सी ही है। यहीं पे आज के समय प्रॉब्लम हो रही है। नाउ न्यू कैलेडोनिया का अगर हम इतिहास देखें तो बताया जाता है कि आज से 3500 साल पहले सबसे पहले ह्यूमन बींग्स यहाँ पर बसने स्टार्ट हो गए थे। उनकी खुद की भाषा थी, खुद का कल्चर था, खुद की ट्रेडिशन थी। कई हजारों सालों तक यहाँ पर लोग रहे। मगर फिर 1774 में एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर जेम्स कुक ये न्यू कैलेडोनिया को ढूंढ निकालता है और बहुत ही जल्द यूरोपियंस यहाँ पे आना स्टार्ट कर देते हैं। यूरोपियंस यहाँ के जो इनोसेंट लोग ही मैं कहूंगा, इनोसेंट लोगों को उठाते हैं, उनको स्लेव बनाकर स्लेव मार्केट में बेच देते हैं और फिर इवेंचुअली इस बात को लेकर भी कंपटीशन हो जाता है कि कौन सी यूरोपियन ताकत एक कॉलोनी बनाएगी न्यू कैलेडोनिया को। आप इमेजिन करके देखो कि एक छोटा सा एक लड़का है न्यू कैलेडोनिया का, वो देख रहा है ये सब अपनी आंखों के सामने, उसकी फैमिली है, उसका पूरा एक ट्राइब है। सडनली दूर दराज के किसी एरिया से कुछ लोग आते हैं, उनकी स्किन बिल्कुल अलग दिखती है, उनकी भाषा बिल्कुल अलग है। सडनली वो कहते हैं कि अब ये पूरा टापू हमारा, तुम सब हमारे। और वो बच्चा कुछ नहीं कर सकता। वो बच्चा देखता है कि उसके फादर को, उसकी मदर को ज़बरदस्ती ले जाया जाता है, शिप में डाल दिया जाता है और उसको पता है कि अपने माँ बाप को वो कभी देख नहीं पाएगा। उसके पेरेंट्स को स्लेव्स के रूप में बेच दिया जाता है और फिर कुछ ही महीनों बाद वो बच्चा ये भी नोटिस करता है कि उसके गांव के बहुत सारे लोग बीमार पड़ रहे हैं। बीमारी का रीज़न क्या है? ये जो बाहर से यूरोपियंस आए हैं ना, ये अपने साथ स्मॉल पॉक्स जैसी बीमारियां लेके आए हैं जिसकी इम्यूनिटी यहाँ के लोगों को थी नहीं। और मैं आपको बता दूं, कई एस्टिमेट्स के हिसाब से जो पॉपुलेशन थी न्यू कैलेडोनिया की, जो कनाक एथनिसिटी के यहाँ पर लोग थे, इनकी आबादी साठ हजार से बीस हजार हो गई क्योंकि यूरोपियंस अपने साथ इतनी सारी बीमारियां लेके आए थे। आप इमेजिन करके देखिए कि उस बच्चे के लिए कितना ट्रॉमेटाइजिंग रहा होगा। लाइफ में काफ़ी बार दूसरे का दर्द समझने का सबसे बेहतर तरीका यह है कि एक सेकंड के लिए बस इमेजिन करो कि उस आदमी के हिसाब से लाइफ कैसे बीती होगी। और सैड बात यह है कि यहाँ के जो इंडिजिनस लोग हैं, इनका दुख दर्द यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ। 1946 में फ्रांस ने कहा कि न्यू कैलेडोनिया ये है एक ओवरसीज टेरिटरी, क्योंकि फ्रांस को डर था कि ये कॉलोनी कॉलोनी वर्ड ये बार बार यूज़ करेंगे तो इवेंचुअली इंटरनेशनल कम्युनिटी का प्रेशर आएगा और इस टापू को देनी पड़ेगी आज़ादी। फ्रांस ने 1946 में ही कह दिया this is French overseas territory. और उसके बाद फ्रांस ने गलत तरीके से इस्तेमाल किया इस टेरिटरी का न्यूक्लियर वेपन्स टेस्ट करने के लिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर टेस्ट करने वाले कौन से तीन देश हैं, तो मोस्ट प्रॉब्ली आपके माइंड में आएगा अच्छा यूएसए, चाइना है और रशिया होगा, मगर ये जवाब गलत है।
फ्रांस ने चाइना से चार गुना ज़्यादा न्यूक्लियर टेस्ट किए हैं। फ्रांस ने 210 न्यूक्लियर टेस्ट किए हैं और सबसे पहला फ्रेंच न्यूक्लियर टेस्ट इन्होंने कर दिया था 1960s में। अब एक बार सोच कर देखो, क्या फ्रांस ने अपनी धरती पर ये टेस्ट किए होंगे 210 न्यूक्लियर टेस्ट? ऑब्वियसली नहीं। इन्होंने काफी बार यूज किया अफ्रीका का, अफ्रीका का कोई गरीब देश देख लिया, सहारा डेजर्ट में न्यूक्लियर वेपन्स का टेस्ट किया। उसके बाद काफी बार इन्होंने फ्रेंच पोलिनेशिया की जो कंट्रीज थी इंक्लूडिंग न्यू कैलेडोनिया, इनके पास में लगातार न्यूक्लियर टेस्ट किए। यहाँ की जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है इनसे नहीं पूछा गया, इनसे परमिशन नहीं ली गई, सीधा सीधा कह दिया कि डिफेंस का मामला हम संभालते हैं ना, तो हम यहाँ पे न्यूक्लियर टेस्ट करने आए हैं। और फ्रांस ने लगातार इतना न्यूक्लियर टेस्ट यहाँ पे किया कि रेडिएशन काफ़ी जगह फैल गया, लोग बीमार हो गए, मछलियाँ ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा बड़े स्केल पर मरी, जिसकी वजह से लोकल जो इकोसिस्टम है ये बर्बाद हो गया। आज के समय फ्रांस माफिया तो मांगता है कि हमने देखिए गलत किया उस टाइम, मगर उस माफ़ी का क्या फ़ायदा। जो फ्रांस को चाहिए था वो तो इनको मिल गया, जो इनको डेटा चाहिए था, जो इनको टेक्नोलॉजी चाहिए थी, वो इन्होंने यहाँ पर लगातार न्यूक्लियर टेस्ट कर करके एक्वायर कर ली है। और अब हम 2024 में देख रहे हैं कि इतने लंबे समय तक फ्रांस का अत्याचार, जी मैं इसको अत्याचार ही कहूंगा, आई I mean mean, ये लोग पीसफुली अपने टापू पे रह रहे थे, ये लोग कहीं और जाकर किसी कॉन्टिनेंट को कब्जाने के लिए नहीं गए, they were living peacefully. Suddenly इनकी लाइफ, इनकी कई जनरेशंस को डिसरप्ट कर दिया गया था। तो इस बात को लेकर फाइनली यहाँ पर इतनी अवेयरनेस जाग गई है कि न्यू कैलेडोनिया के लोग अब कह रहे हैं इनफ is enough, हमारे देश से निकल जाओ। और फ्रांस इस बात को लेकर पैनिक कर रहा है। फ्रांस कहीं से नहीं चाहता कि न्यू कैलेडोनिया हाथ से निकल जाए, क्योंकि एक बार ये निकल गया हाथ से, उसके बाद बहुत सारी और जो फ्रेंच ओवरसीज टेरिटरी है वो भी इसी रास्ते में चली जाएगी और बहुत ही जल्द जो ये मॉडर्न डे फ्रेंच एम्पायर है ये बिखर जाएगा। ना अब यहाँ पे आपका एक सवाल आएगा कि जो रिसेंटली ये दंगे हुए हैं न्यू कैलेडोनिया में, इसका मेन रीजन क्या है? क्या सिंपली इनको आज़ादी चाहिए? नहीं, जो रीसेंट ट्रिगर है इसका रीजन ये है कि फ्रांस ने एक कानून पास करने की कोशिश करी है जिसके अंडर क्या है कि मान लीजिए कोई आदमी है जो पेरिस में पैदा हुआ है, यूरोपियन है, कल को वो चला जाता है न्यू कैलेडोनिया में, वो 10 साल के लिए रहता है, 10 साल बाद वो वोट करने लायक हो जाएगा। और इसी बात को लेकर जो लोकल पॉपुलेशन है यहाँ की, वो गुस्सा है कि बाहर के लोग जो फ्रांस में रहते हैं, जो यूरोपियन है, जिनका कोई रिलेशन नहीं है इस एरिया से, वो अब यहाँ पर रह रहे हैं। एक बार को ठीक है रह सकते हैं, मगर 10 साल बाद वो वोटिंग भी कर पाएंगे, मतलब कि आइलैंड के जो डिसीजंस हैं उनका वोट इंपैक्ट करेगा। इस बात को लेकर बहुत सारे लोग गुस्सा हैं और अब तो न्यू कैलेडोनिया के लोग कह रहे हैं कि बहुत हो गया, 1853 से हमें कॉलोनी है तुम्हारी, हमें अब चाहिए आज़ादी। और देखिए आज के समय इंटरनेट, उसके अलावा इंफॉर्मेशन का जो एक रेवोल्यूशन आया है, उसकी वजह से भी अब यहाँ पे जो आम आदमी है उसको समझ में आ चुका है कि इनके साथ हुआ क्या था और किस तरीके से दुनिया के बहुत सारे और देशों को आज़ादी मिली, जबकि इन लोगों को फ्रेंच ओवरसीज टेरिटरी बनाकर आज भी एक कॉलोनी की तरह ही इस्तेमाल किया जा रहा है। तो फ्रेंच ओवरसीज एम्पायर देखिए खतरे में है और मैं आपको बता दूं 2030 से पहले पहले फ्रांस को बड़े लॉसेस फेस करने पड़ेंगे अराउंड द वर्ल्ड। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। रॉबर्ट फीको आजकल काफ़ी न्यूज़ में है ये नाम, ये आपको बताना है कि ये प्राइम मिनिस्टर है किस कंट्री के। मैंने इस टॉपिक पर एक पूरी वीडियो करी है अपलोड ऑन StudyIQ। बताइए Robert Fico is the prime minister of which country. ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, सर्बिया, स्लोवाकिया, यूक्रेन या फिर पोलैंड। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप लाइफ में एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है 2 से 3 साल का, तो आप बिल्कुल परचेज कर सकते हैं StudyIQ का फ्लैगशिप यूपीएससी कोर्स। आपको सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो StudyIQ की जो ऐप है गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और फिर यहाँ पे आप बाय कर सकते हैं StudyIQ का यूपीएससी कोर्स, जिसपे यहाँ पे लिखा होगा P to I. P to I मतलब के प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, तीनों सेक्शन में StudyIQ आपके साथ रहेगा। प्रीलिम्स में आपकी कंप्लीट हेल्प की जाएगी एग्जाम क्लियर करने के लिए। आपने प्रीलिम्स क्लियर कर दिया तो StudyIQ आपको इनवाइट करेगा कि आइए दिल्ली, रहिए दिल्ली में, StudyIQ आपका खर्चा उठाएगा, मेंस की तैयारी करिए यहाँ पर बैठकर, इंटरव्यू में भी StudyIQ हेल्प करेगा। रिसेंटली आपने देखा होगा हमने बहुत सारी टेस्टिमोनियल वीडियोस भी करी है अपलोड। तो ये सब कुछ आपको मिलता है StudyIQ के इस कोर्स में। और इस कोर्स की जो वैलिडिटी है ये 30 महीने की आपको दिख रही होगी और जो प्राइस यहाँ पे आपको दिख रहा है ना ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and the prices will start falling. आपको और कोड भी यहाँ पर दिख रहे होंगे, ये कोड आप अप्लाई करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। To get the maximum discount possible use the code PD10 और प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर जाएंगे। सो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।